नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अर्नब गोस्वामी का चिल्लाना और गरजना क्यों जायज और जरूरी है। अमर शहीद भगत सिंह ने जब असेंबली में बम फोड़ा था तो उसका कारण भी अदालत में बताया था। उन्होंने कहा था कि देश में जो नया आंदोलन तेजी के साथ उठ रहा है और जिसकी पूर्व सूचना हम दे चुके हैं, वह गुरु गोविंद सिंह, शिवाजी, कमाल पाशा, वॉशिंगटन, गैरीबाल्डी, लफायत और लेनिन के आदर्शों से ही प्रस्फुरित है और उन्हीं के पद चिन्हों पर चल रहा है। चूंकि भारत की विदेशी सरकार और हमारे राष्ट्रीय नेतागण दोनों ही इस आंदोलन की ओर से उदासीन लगते हैं और जानबूझकर उसकी पुकार की ओर से अपने कान बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए हमने अपना कर्तव्य समझा कि हम एक ऐसी चेतावनी दें जिसको इग्नोर नहीं किया जा सके या जिसकी अवहेलना नहीं की जा सके। हमारा एकमात्र उद्देश्य था बहरों को सुनाना और उन पीड़ितों की मांगों पर ध्यान न देने वाली सरकार को समय रहते चेतावनी देना। अदालत में भगत सिंह के बयान से यह तो स्पष्ट हो ही जाता है कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त की जोड़ी और उनके सभी क्रांतिकारी साथी भी यह मानते थे कि असेंबली में जाकर शहनाई और बांसुरी बजाने से इस बहरी सरकार और उसके राष्ट्रीय नेताओं के कान नहीं खुलेंगे। उस समय भी ब्रिटिश सरकार तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के खून की प्यासी हो गई थी, लेकिन मोहनदास करमचंद गांधी, jawaharlal nehru और उनकी कांग्रेस ने भी उस बम विस्फोट के खिलाफ उसी तरह नाक भौं सिकोड़ने का काम किया था जिस तरह इन दिनों अर्नब गोस्वामी के चीखने चिल्लाने पर lutiyans media का गिरोह, सेक्युलर लिबरल सियासी गैंग और खुद को कुछ अलग दिखाने के पाखंड जाल में फंसा राष्ट्रवाद के समर्थकों का एक वर्ग अपनी नाक भौं सिकोड़ रहा है। मैं जानता हूं कि कुछ लोग मेरी इस बात पर अपनी ज्ञान गंगा बहाएंगे कि अर्नब गोस्वामी की तुलना भगत सिंह से नहीं की जा सकती। ऐसे ज्ञानियों को मैं पहले ही स्पष्ट कर दूं कि अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह और उनके शहीद साथियों के साथ किसी की भी तुलना करना गलत ही नहीं बल्कि पाप करने के समान है। लेकिन उनके दिए मैसेज को फॉलो करना, उनका अनुसरण करना गर्व की बात है, क्योंकि ऐसा करने के लिए बहुत हिम्मत की आवश्यकता होती है और संयोग से अर्नब गोस्वामी के पास आज वो साहस, वो हिम्मत दिखाई दे रही है। अब बताता हूं कि इस उदाहरण का अर्नब गोस्वामी के चीखने चिल्लाने से क्या और कैसा संबंध है। जब मुंबई में पुलिस वालों की आंखों के सामने उनके घेरे में बूढ़े साधुओं को मार दिया जाता है, तीन दिन तक सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती है, देश की पत्रकारिता पर काले नाग की तरह कुंडली मारकर बैठा lutiyans media का गिरोह, सेक्युलर राजनीति के ठेकेदार और दिल्ली में पल रहे तथाकथित बुद्धिजीवियों का झुंड उस हत्याकांड पर जब चुप्पी साधे रहता है तो उस घटना का सच देश के सामने उजागर करते समय अर्नब गोस्वामी अगर क्रोध से चीखता और चिल्लाता है तो क्या गलत करता है।
ऐसी स्थिति में मेरे लिए केवल ये बात मायने रखती है कि अर्नब क्या कह रहा है। उस समय मेरे लिए यह तथ्य अर्थहीन हो जाता है कि अर्नब उस बात को कैसे कह रहा है, चिल्ला के कह रहा है या धीरे से कह रहा है। आतंकवादियों का पक्ष लेते हुए देश की सेना के मुखिया आर्मी चीफ को जब देश की सबसे पुरानी पार्टी के बड़े नेता सड़क का गुंडा कहते हैं, ऐसा करके देश की सेना के सम्मान, स्वाभिमान और मनोबल के चिथड़े उड़ाने की कोशिश करते हैं तो देश के हर नागरिक का खून खौलता है। लेकिन देश में पत्रकारिता पर काले नाग की तरह कुंडली मारकर बैठा lutiyans media और उस नेता की पार्टी जब उस नेता के देशघाती करतूत पर चुप्पी साधे रहते हैं तो उनके खिलाफ अर्नब गोस्वामी जब क्रोध से चिल्लाता है तो क्या गलत करता है। आज अर्नब गोस्वामी के चीखने चिल्लाने पर मातम कर रहे पाखंडियों से देश जानना चाहता है कि वो कौन सा नियम और कानून है कि इतने देशघाती कार्य के बावजूद किसी पत्रकार का खून नहीं खौलना चाहिए। अर्नब गोस्वामी सबसे पहले इस देश का नागरिक है, उसके बाद कुछ और। पत्रकार होने का अर्थ यह कभी नहीं हो सकता कि अपने देश और अपने देश की सेना के मान सम्मान और स्वाभिमान पर किए जा रहे आघातों पर भी पत्रकार का खून नहीं खौले। जिन मूर्खों और पाखंडियों को मेरी बात नहीं पच रही हो, वो स्वर्गीय ganesh shankar vidyarthi जी का जीवन चरित्र तथा उस दौर में लिखे गए उनके एडिटोरियल एक बार जरूर पढ़े। विशेषकर काकोरी कांड के महानायकों रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी की फांसी के तुरंत बाद स्वर्गीय विद्यार्थी जी द्वारा वे टाइटल से लिखा गया एडिटोरियल तो जरूर पढ़ ले। अपने उस एडिटोरियल में स्वर्गीय विद्यार्थी जी ने मोहनदास करमचंद गांधी और jawaharlal nehru समेत हर उस नेता की जमकर खबर ली थी जो उन अमर बलिदानी क्रांतिकारियों को हिंसावादी बताकर अपनी नाक भौं सिकोड़ा करते थे। नई पीढ़ी को यह बताना बहुत जरूरी है कि स्वर्गीय ganesh shankar vidyarthi जी की पत्रकारिता भारत में हिंदी पत्रकारिता की इतिहास पुस्तिका का स्वर्णिम अध्याय है। इन उदाहरणों के अलावा भी ऐसे कई एग्जाम्पल हैं जिनके खिलाफ केवल अर्नब गोस्वामी ही नहीं बल्कि हर उस पत्रकार को चिल्लाना और गरजना चाहिए जिसे इस देश की मिट्टी से प्यार है, देश के मान सम्मान और स्वाभिमान पर किए जाने वाले प्रहारों पर जिसका खून खौल उठता है। भारत तेरे टुकड़े होंगे का नारा लगाने वाले देशद्रोही गुंडों की महफिल में राहुल गांधी जब उनके मेहमान बनकर बिना बुलाए पहुंच जाते हैं तो उनकी उस करतूत के खिलाफ केवल अर्नब गोस्वामी ही नहीं बल्कि हर एक पत्रकार को चिल्लाना और गरजना ही चाहिए।
देश की सरकार में बरसों तक कैबिनेट मंत्री रहे मणिशंकर अय्यर 2015 में जब इस्लामाबाद में पाकिस्तानी चैनल को दिए अपने इंटरव्यू में जब कहते हैं कि यदि भारत और पाकिस्तान के बीच वार्ता बहाल करनी है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हटाना पड़ेगा, लेकिन lutiyans media का गिरोह और मणिशंकर अय्यर की पार्टी जब मणिशंकर अय्यर के देशघाती कार्य पर चुप्पी साधे रहते हैं तो उनकी उस करतूत के खिलाफ केवल अर्नब गोस्वामी ही नहीं बल्कि हर पत्रकार को चिल्लाना और गरजना ही चाहिए। चीन जब भारत में घुसपैठ की कोशिश कर रहा होता है, भारतीय सैनिक अपने प्राणों को दांव पर लगाकर उससे जूझ रहे होते हैं, ठीक उसी समय देश की मुख्य विपक्षी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चीन के राजदूत से गुप्त मुलाकात करने चोरी छुपे चीन के दूतावास जाते हैं। इस बारे में पूछे जाने पर साफ मुकर जाते हैं, लेकिन चीन द्वारा ही उस मुलाकात का सच उजागर किए जाने पर पूरे देश के सामने वह सच आ जाता है। लेकिन राहुल गांधी की इस देशघाती करतूत के खिलाफ lutiyans media का गिरोह और कांग्रेस समेत उसके सारे विपक्षी जब एक शब्द नहीं बोलते हैं और शातिर चुप्पी साध लेते हैं तो उनकी उस करतूत के खिलाफ केवल अर्नब गोस्वामी ही नहीं बल्कि हर पत्रकार को चिल्लाना और गरजना ही चाहिए। यह तो कुछ उदाहरण मात्र हैं, अन्यथा देश की राजनीति और सामाजिक प्रशासनिक व्यवस्था के गलियारों में ऐसे असंख्य अनगिनत उदाहरण बिखरे पड़े हैं जो ये बताते हैं कि अर्नब गोस्वामी का चिल्लाना और गरजना क्यों जायज और जरूरी है। Thank you very much. जय हिंद।